नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट एंटी ड्रोन सिस्टम की तरफ से है। पिछले कुछ सालों में आपने देखा होगा जब से ड्रोन्स की एक्टिविटी बढ़ा है और हमारे दुश्मन देशों की तरफ से इनका इस्तेमाल करना स्टार्ट किया गया है, खास करके पाकिस्तानी ड्रोन्स की एक्टिविटी को देखते हुए हमारे सभी मेजर लोकेशन पर या बॉर्डर एरिया पर एंटी ड्रोन सिस्टम को डिप्लॉय करने की बात की गई थी। और अभी तक Indian army, Indian air force और हमारी अलग अलग फोर्सेस की तरफ से अलग अलग एंटी ड्रोन सिस्टम को अपने सर्विस में इंडक्ट किया जा रहा है। अभी तक जितने भी एंटी ड्रोन सिस्टम हमारे आर्मी या एयरफोर्स की तरफ से अपनी सर्विस में इंडक्ट किया गया, तो उन सभी में डीआरडीओ की D four anti drone system सबसे ताकतवर सिस्टम है, जिसके बाद Navy की तरफ से भी ऐसे ही एंटी ड्रोन सिस्टम को अपनी सर्विस में और वॉरशिप्स में डिप्लॉय करने का प्लान किया गया था। लेकिन इनिशियली डीआरडीओ की तरफ जिन D four anti drone system को बनाया गया था उनको सरफेस से ऑपरेट करने के लिए बनाया गया था। तो Navy की वॉरशिप से ऑपरेट करने के लिए डीआरडीओ की तरफ से एक नेवल एंटी ड्रोन सिस्टम को डेवलप करना स्टार्ट किया गया था। बेसिकली डीआरडीओ की D four anti drone system का एक नेवल वेरिएंट होने वाला था और अभी भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड की तरफ से इनको मैन्युफैक्चर करना भी स्टार्ट किया जा चुका है। और पहले से इन सिस्टम को Navy की तरफ से अपने सर्विस में इंडक्ट करने का प्लान किया गया था, तो इस वजह से अभी इन सिस्टम को फॉर्मली हमारे वॉरशिप्स में इंटीग्रेट करना स्टार्ट किया जा चुका है। हालांकि अभी तक क्लियर नहीं हुआ कि सबसे पहले इनको हमारे कौन सी वॉरशिप्स में इंस्टॉल किया जाएगा, लेकिन रिपोर्ट के मुताबिक अभी नेवल एंटी ड्रोन सिस्टम को हमारे फ्रंट लाइन शिप्स में इंस्टॉल करना स्टार्ट किया जा चुका है। इसमें भी इसकी सरफेस वेरिएंट की तरह बहुत सॉफ्ट किल और हार्ड किल सिस्टम मौजूद होने वाला है। ये सिस्टम पूरे 360 डिग्री में भी नजर रख सकता है और अभी Navy को इसकी बहुत स्टैटिक और मोबाइल वेरिएंट को भी डिलीवर किया जा चुका है, जिनको शायद अभी Navy अपनी वॉरशिप्स के अलावा अपनी नेवल स्टेशन में भी डिप्लॉय करने वाली है। अगला अपडेट Armour plates को लेके, और आप सभी जानते होंगे कि मिडीवियल एज से लेके इंसान जो है वो आर्मर का इस्तेमाल करते आ रहे हैं और वक्त के साथ साथ आर्मर की टेक्नोलॉजी भी बेहतर होता गया। आज की बात करें तो आजकल Armour plates को बुलेट प्रूफ जैकेट से लेके मिलिट्री व्हीकल और Tanks में इस्तेमाल किया जाता है। और अभी हम जिन Armour प्लेट के बारे में बात करने वाले हैं वो Tanks के आर्मर के साथ जुड़े हुए होने वाले हैं, क्योंकि बाकी किसी भी Armour प्लेट के मुकाबले सबसे ताकतवर Armour प्लेट होने वाले हैं, क्योंकि Tanks की आर्मर जिन एमुनिशन को और एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल की वॉरहेड को डिफीट कर सकता है, उसे बाकी कोई भी Armour प्लेट वहाँ पे झेल नहीं सकता। इसी वजह से इनका सबसे बेहतरीन होना काफ़ी ज़रूरी है। अब जनरेशन वाइज देखा जाए तो जैसे जैसे Armour प्लेट की टेक्नोलॉजी बेहतर होता गया, वैसे वैसे इनको काउंटर करने की टेक्नोलॉजी को भी बेहतर बनाया गया है और इसी वजह से लगातार इनकी डेवलपमेंट जारी रहा था। अभी की बात करें तो अभी जिन आर्मर्स को डेवलप करने की कोशिश किया जाता है, इसमें किसी भी प्रोजेक्टाइल को रोकने की क्षमता होने के साथ साथ इनका वेट जितना हो सके उतना कम रखने की कोशिश किया जाता है, ताकि जिस भी व्हीकल के ऊपर इसको इंस्टॉल किया जाएगा तो उससे व्हीकल का वेट बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं हो जाए, जिस वजह से वो स्लो हो सकता है, फिर इसके इंजन के ऊपर एक्स्ट्रा दबाव भी पड़ सकता है।
ऐसे में अभी सुनने को मिल रहा है कि भारत और साउथ कोरिया की तरफ से एक साथ मिलकर एक नेक्स्ट जनरेशन आर्मर प्लेट को बनाने की कोशिश किया जा रहा है, जिनको आगे चल के भारत अपनी फ्यूचर Tanks में इस्तेमाल कर सकता है। इसमें साउथ कोरिया की national defence and technology agency ADD की तरफ से भारत के साथ जॉइंटली काम करना स्टार्ट किया जा रहा है और इनकी आर्मर प्लेट की टेक्नोलॉजी को सबसे पहले 2021 के आसपास टेस्ट करने की बात भी किया जा रहा है। अभी तक एक्चुअली इनका एप्लीकेशन किन किन चीज़ों में होने वाला है तो क्लियरली बताया नहीं जा रहा, लेकिन ये जो आर्मर प्लेट अभी डेवलप किए जाने वाला है ये अभी वर्तमान के एग्जिस्टिंग किसी भी आर्मर प्लेट के मुकाबले काफ़ी टफ और काफ़ी हल्के होने वाले हैं। इसी वजह से उम्मीद किया जा रहा है इनको फ्यूचर में भारत अपने Tanks में इस्तेमाल करने के बारे में सोच सकता है। अगला अपडेट indian एयरफोर्स की तरफ से, और अभी हम एक ऐसी अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं जो कि शायद भारत के लिए एक चिंता की बात हो सकता है। आप सभी जानते हैं कि हमारी एयरफोर्स की ज़्यादातर एयरक्राफ्ट अभी रशियन ओरिजिन एयरक्राफ्ट है, तो इनको रेगुलर बेसिस पर हमको ऑपरेशनल रखने के लिए स्पेयर पार्ट और सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती रहती है और इसके लिए हमें रशिया से इन सभी चीज़ों को खरीदना पड़ता है। लेकिन जैसे कि अभी यूक्रेन और रशिया के बीच लड़ाई हुआ था, उसके बाद रशिया के ऊपर काफ़ी सारे सैंक्शन को लगाया जा चुका है, जिसके बाद रशिया के साथ कोई भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को कर पाना हमारे लिए बहुत ही मुश्किल हो रहा है। इसी वजह से अभी प्रिंट की तरफ से एक रिपोर्ट को पेश किया गया था जिसमें यह बताया जा रहा है कि अभी रशिया पर लगाए गए सैंक्शंस की वजह से indian एयरफोर्स के ऊपर इसका बहुत ज़्यादा असर पड़ सकता है, जो कि भारत के लिए बहुत ही अच्छी बात नहीं होने वाली, क्योंकि अभी indian एयरफोर्स को जिन स्पेयर पार्ट की ज़रूरत है, जो कि खास करके सुखोई और मिग 29 जैसे एयरक्राफ्ट को ऑपरेशन रखने के लिए ज़रूरी होने वाला है, वो सभी भारत को मिलने में दिक्कत हो सकते हैं, क्योंकि भारत की तरफ से इन सभी चीज़ों को खरीदने के लिए रशिया के साथ कोई भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन नहीं किया जा रहा है, जिससे आगे चल के एक्सट्रीम केस में भारत को अपनी एंटायर रशियन ओरिजिन एयरक्राफ्ट की फ्लीट को grounded रखने की ज़रूरत पड़ सकती है। और आप सभी जानते हैं कि हमारी एयरफोर्स की जो बैकबोन एयरक्राफ्ट है वो su-30mki fighter jet है और अगर इनको grounded रखना पड़ा तो हमारी ताकत काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाएगा। लेकिन द प्रिंट की तरफ से जो रिपोर्ट पेश किया गया था ये शायद इनएक्यूरेट भी हो सकता है, क्योंकि एचएएल के पास अभी सुखोई की सभी सब सिस्टम को लोकली मैन्युफैक्चर करने की कैपेबिलिटी मौजूद है और इनफैक्ट मिग 29 के फाइटर जेट की जो स्पेयर पार्ट है उनको भी लोकली भारत में बनाया जा रहा है और खास करके इसी वजह से एचएएल की तरफ से भी ओपनली सभी SU-30 एयरक्राफ्ट के ऑपरेटर्स को इनके स्पेयर पार्ट को और सर्विस को प्रोवाइड करने का ऑफर भी दिया जा रहा है, ताकि जो लोग रशियन ओरिजिन SU-30 का इस्तेमाल कर रहे हैं उनको अभी एक अल्टरनेटिव सर्विस और स्पेयर पार्ट की सप्लाई चेन में जोड़ा जा सकेगा और उनको सर्विस प्रोवाइड किया सकेगा। और रशिया भी लगभग अभी यही चाहता है, क्योंकि वो डायरेक्टली अभी कोई भी डील किसी देश के साथ नहीं कर सकता है, तो वो अभी अपनी सभी मेजर वेपन्स की प्रोडक्शन लाइन को भारत में शिफ्ट करना चाहता है और जॉइंटली वो सभी के सभी सिस्टम भारत में मैन्युफैक्चर करने की कोशिश कर रहा है, ताकि आगे चल के सभी रशियन डिफेंस इक्विपमेंट्स के ऑपरेटर तक उनकी सभी जरूरी इक्विपमेंट को पहुंचाया जा सके। और जहां तक बात रही payment इशू की, तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है और अभी भारत और रशिया के बीच कई अल्टरनेटिव पेमेंट मेथड को भी एस्टेब्लिश करने की कोशिश किया जा रहा है और अभी तो directly rupee to rouble method में भी पेमेंट करने की कोशिश किया जा रहा है। और मुझे नहीं लगता कि आगे चल के भारत को ऐसी कोई भी सिचुएशन का सामना करना पड़ेगा जिसमें हमें हमारे एंटायर रशियन ओरिजिन एयरक्राफ्ट की फ्लीट को grounded रखने की नौबत आने वाली है।
अगला अपडेट एक मज़ेदार अपडेट होने वाला है और ये अपडेट यूक्रेन और pakistan से जुड़ा हुआ है। आप सभी जानते हैं कि यूक्रेन और रशिया की लड़ाई की वजह से अभी लगभग सभी वेस्टर्न कंट्री की तरफ से उनको यानी कि यूक्रेन को मदद किया जा रहा है और इसमें यूक्रेन को फाइनेंशियल हेल्प के साथ साथ वेपन्स को भी सप्लाई किया जा रहा है। इसी बीच आपने सुना होगा pakistan की तरफ से भी यूक्रेन को एमुनिशन को सप्लाई करने की कोशिश किया जा रहा है और pakistan की तरफ से यूक्रेन को आर्टिलरी सेल से लेकर रॉकेट्स तक को भी सप्लाई किया जा रहा था। इससे पहले एक रिपोर्ट सामने आया था जिसमें यह बताया गया था कि pakistan की तरफ जिन आर्टिलरी एमुनिशन को यूक्रेन को सप्लाई किया गया था उसकी वजह से यूक्रेन के कई आर्टिलरी गन्स बेकार हो गए थे और उनका बैरल फट गया था और यूक्रेन की तरफ से तब pakistan एमुनिशन को लेकर चिंता जताया गया था। अभी वैसा ही कुछ यहाँ पे देखने को मिल रहा है, लेकिन इस बार आर्टिलरी सेल के बदले हम रॉकेट्स के बारे में बात करने वाले हैं। यूक्रेन की सेवनटीन टैंक बटालियन के कमांडर वोलोदिमीर का कहना है कि अभी यूक्रेन की जो B M twenty one Grad rocket launcher system है, इनकी एमुनिशन की स्टॉक पाइल खत्म हो चुका है और अभी मेनली यूक्रेन इसके लिए चेक रिपब्लिक, रोमानिया और pakistan के ऊपर डिपेंडेंट है, जो कि इनके एमुनिशन को यूक्रेन को सप्लाई कर रहा है। इनिशियली pakistan इनडायरेक्टली पोलैंड के जरिए इन सभी सिस्टम को यूक्रेन को सप्लाई कर रहा था, लेकिन अभी डायरेक्टली pakistan की तरफ से इनको यूक्रेन में पहुंचाने की कोशिश किया जा रहा है। लेकिन मजे की बात तो ये कि pakistan की तरफ से यूक्रेन को एमुनिशन को सप्लाई करने पर भी यूक्रेन इसमें इतना खुश नहीं है। खास करके pakistan की जो एमुनिशन है इनकी क्वालिटी को लेकर यूक्रेन इतना खुश नहीं है। उनका ये कहना है कि मजबूरी में आके उनको इसका इस्तेमाल करना पड़ रहा है, लेकिन pakistan की तरफ से सप्लाई किए गए एमुनिशन बहुत ही लो स्टैंडर्ड के है, जिस वजह से यूक्रेन की कई रॉकेट लॉन्चर सिस्टम को यहाँ पे नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। और ये दूसरी बार है जब यूक्रेन की तरफ से pakistan की तरफ से सप्लाई किए गए एमुनिशन की बुराई किया जा रहा है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।